नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी मैं हरदीप नैन आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तों हमारा टोपिक चल रहा है रिशो एंड परपोर्शन दोस्तों हम टोपिक पढ़ रहे हैं रिशो एंड परपोर्शन आज दोस्तों रिशो एंड परपोर्शन का हम पढ़ेंगे पारट नमबर फाइव इसके चार पार्ट हम already पढ़ चुके हैं फोर पार्ट हम already read out कर चुके हैं अगर आपने पहले वाले चार पार्ट नहीं देखे हैं तो सबसे पहले जाकर आप पहले वाले चार पार्ट देख लीजिए लिंक पहले वाले चार पार्ट का जो है description में दिया गया है ठीक है दोस्तो तो आज हम part number 5 start करेंगे दोस्तो मैंने part number 4 में आप लोगों को एक question simplify करने के लिए दिया था question number 30 सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं काफी अच्छा question है CGL mains में दोस्तो ये question पुछा गया था जो question number 30 है दोस्तो ये CGL mains का पुछा हुआ question है देखे question not के सामने है the ratio of last year income of ABC is 2 ratio 3 ratio 4 last year दोस्ते इसने बोला कि last year में जो है ABC की income का जो ratio था वो आपके पास कितना था 2 ratio 3 ratio 4 था दोस्तों ये last year का ratio है दोस्ते इनका while the ratio of their last year income and current year income is 3 ratio 4 6 ratio 7 and 2 ratio 3 देखे दोस्तों एक बात दो रिशने दिधान से देखिए कि A का B का और C का last year का और current year का जो income का ratio है last year मतलब जो पिछले साल थी और current year जो इस साल है वो कितना है 3 ratio 4 है यहाँ पे कितना है 6 ratio 7 है और यहाँ पे कितना है 2 ratio 3 है दोस्तों इसने बोला कि last year अगर A का income 3 था तो अब कितना है 4 है मतलब दोस्तों कितना increase हुआ 3 से 4 हुआ तो हम इसको बोलेंगे कितना increase हुआ यह increase हुआ 4 by 3 दोस्तों यह increase हुआ 7 by 6 यह increase हुआ 3 by 2 तो मैंसे बोलते हैं यानि के पहले अगर 3 था तो अब कितना हो गया 4 हो गया पहले अगर 6 था तो अब कितना हो गया 7 पहले अगर 2 था तो अब कितना हो गया 3 दोस्तों यह comparison है तो इस comparison के साथ आप इनके current year की income निकाल सकते हैं कैसे जैसे इसका income कितना था 2 तो यह कितना change हुआ 4 by 3 तो 2 का multiply 4 by 3 में करेंगे दोस्तों तो आजाएगा 8 by 3 ratio यह कितना change हुआ 7 by 6 7 by 6 का multiply 3 में करेंगे दोस्तों यह आजाएगा 7 by 2 ratio 3 by 2 का multiply 4 में करेंगे दोस्तों यह आजाएगा 6 तो दोस्तों यह ABC का क्या आजाएगा क्या आजाएगा current year का income तो इसको पहले simplify कर लीजिए 2 3 LCM कितना आजाएगा LCM आ जाएगा यहां से 6 तो आप इसको simplify करेंगे 6 का multiply करेंगे यहां पे तो 3 से 6 जाएगा 2 times 2 multiply 8 16 2 से divide करोगे 3 3 multiply 7 21 और 6 multiply 6 करोगे 36 तो दोस्तों यह आ जाएगा इन तीनों का ratio current year का अब किस ने क्या दिया if their total current income is 1,53,300 तो दोस्तों इनका जो total income है total income वो आपको 1,53,300 दिया है एका income आपको बताना है तो total income आपको दिया total income देखिए 36 plus 21 करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 57 57 में 16 एड करेंगे 57 में दोस्तों 16 एड करेंगे हो जाएगा 73 तो यह total 73 जो है वो किसके equal दिया गया है 153,300 के दोस्तों ठीक है डिवाइड करेंगे तो 1 का value जो है दोस्तों आपका आजाएगा 2100 कितना आजाएगा दोस्तों 2100 73 से डिवाइड करोगे 2 पे चला जाएगा 146 बचेगा 7 1 पे चला जाएगा 2100 दोस्तों 1 का आपका value 2100 है तो आपको बताना है कि एक का income क्या था तो दोस्तों एक income कितनी है 16 16 का multiply कर देंगे 2100 में कर दीजिए 00 16 1 जा 16 1 कैरी करेंगे 16 2 जा 32 प्लस 133 तो आपका जो answer है दोस्तों वो आ जाएगा 33600 द्यान से देख लीजिए ऐसे question को आप आराम से कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बहुत ही जादा important question है दोस्तों ये देखिए आपको सिर्फ इतना सा करना था कि पहले इसकी income 3 थी अब 4 होगी यानि कि अब होगी 4 पहले थी 3 पहले वाले इंकम को निच्चे रखेंगे इसी तरह ही 7 by 6 इसी तरह 3 by 2 तो दोस्तों अपने पास पहले वाली इंकम थी हमें present की इंकम चाहिए थी current year की इंकम चाहिए थी तो इस ratio से जिस ratio में चेंज हुआ है ह हम तीनों में उनका multiply कर देंगे ratio आ जाएगा और ऐसे आप question को simplify कर लेंगे फटा-फट नोट करिए फिर आज का session स्टार्ट करते हैं question number 31 से चलिए दोस्तों यह था का question number 30 जो पिछली क्लास में अपना रह गया था आज का session स्टार्ट करते हैं question number 31 से देखिए question number 31 आपके सामने है फटा-फट देखिए दोस्तों question number 31 आपके सामने है देखिए दोस्तों फटा-फट रीड आउट करिए question number 31 आपके सामने है question number 31 में क्या दिया गया आपको price of a diamond is directly proportional to square of its weight यानि के दोस्तों एक diamond का जो price है दोस्तों price जो है वो directly proportional है उसके weight के square के उसके weight का जो square होगा दोस्तों उसके directly proportional है मतलब अगर weight होगा उसका 10 मानलो weight कितना होगा 10 तो 10 का जो square होगा वही उसका क्या होगा दोस्तों price होगा इसका मतलब यह है कि अगर आपका weight है 10 तो 10 का square जो होगा वही उसका क्या होगा price तो इस बात का मतलब दोस्तो इतना सा ही है ठीक है इसने बोला कि weight का जो square है वही आपका क्या है price है आगे बोला diamond is broken into 3 parts whose weight are in the ratio of 5 ratio 3 ratio 2 diamond को break कर दिया गया 3 parts में जिनका जो weight है दोस्तो कितना है 5 ratio 3 ratio 2 यह weight है दोस्तो diamond को break कर दिया diamond तूट गया 3 parts में 5, 3 और 2 में अगर यह 5, 3 और 2 में तूटा है दोस्तो तो total weight diamond का कितना रहा होगा 10 रहा होगा अगर 5,3 और 2 में टूटा है तो उसका total weight कितना रहा होगा 10 था तब ही तो टूटा 5,3,2 में अब देखे इसके price की बात करते है तो यहाँ पे देखे दोस्तो price क्या आएगा price क्या बोला था कि उसके weight के square के equal है यह इसका weight है दोस्तो उसके weight के square के equal है अगर यहाँ से price देखें दोस्तो तो कितना आता है 100 अगर actual diamond की बात करें तो actual diamond का weight तो 10 था 10 का square करेंगे 100 और इनका square करके add करेंगे 38 यानि के पहले diamond का price 100 था और अब diamond का price कितना है 38 है तो इसने क्या बोला इसने आगे बोला if there is loss of 13, 3,10,000 यहाँ पे एक loss हुआ तो बताओ उसका actual में price कितना था तो दोस्तो यहाँ पे देखिए कि 100 price था और अब हमने कितने में sale किया अब हमने sale किया 38 में तो कितने का loss दिख आपको 61 का तो यही 61 का loss आपको 3,10,000 के equal दे रखा है तो 1 की value कितने आजएगे दोस्तो 1 की value आजएगी यह 50,000 कितने आजएगे उनकी value 50,000 देखिए 61 पे चला जाएगा 5,000 आजएगे कितने आजएगी 5,000 1 की value 5,000 है आपको बताना है कि diamond का actual rate तो दोस्तो diamond का actual rate क्या है 100 तो 100 की value हम बताएगे 100 की value कैसे बताएगे 5,000 multiply हो जाएगा 100 तो 5,000 के साथ multiply करेंगे 100 की तो आपका answer जो है दोस्तो वो क्या आजएगा 5,000,000 आजएगा 5,000,000 रुपे इसका answer है ठीक है दोस्तो इसने बोला कि उसका weight 5,000,000,000,000,000,000 दो में तोड़ दिया जाता है अगर total करेंगे तो इसका weight कितना बनता है 10 इस weight के हिजाब से value उसकी 100 है और इन weight के हिजाब से value उनकी कितने है 38 तो loss कितने का वहा 62 1 का जो किसके के कुल देर खै 3,10,000 के 1 के value आजएगी 5000 multiply करेंगे 100 में तो आपका अंस्वर्ज हो है दोस्तों वो 5 lakh आ जाएगा चाहिए एक और question करते हैं इस तरह का question number 32 की बात करते हैं देखें फटा-फट question number 32 32 में क्या बोला गया है price of a diamond price of a diamond is directly proportional to square of its weight same है उसके weight के square के equal है diamond is broken into three parts whose weights are 357 पहले उसको तोड़ा गया three ratio five ratio seven में इसने इस ratio में तोड़ा गया है आगे क्या बोला if diamond had been broken into one ratio two ratio three अगर उसको one ratio two ratio three में तोड़ देते दोस्तों तो क्या होता तो क्या होता वहां पे उसने बोला कि then there would have been a further profit of 90,000 कि अगर को इस इस ratio में तोड़ने की बजाए इस ratio में तोड़ देते तो 90,000 का फायदा होता ठेक है दोस्तों आपको बताना है कि इसका original diamond price क्या था original price क्या था diamond का यह आपको बताना है कि पहले तो इस weight में तोड़ा फिर इस weight में तोड़ा इस weight की बजाए इस ratio में तोड़ते दोस्तों तो ज्यादा होता 90,000 का फायदा में अब मुझे फटा-फट यह बताईए कि वही diamond यहां पे तोड़ा गया है और वही diamond यहां पे तोड रहेगा ना weight equal रहेगा यहां पे weight देखे कितना बंद रहा है 15 और यहां पे weight कितना बंद रहा है 6 यह तो equal नहीं है इस diamond का weight तो 6 है और इस diamond का weight कितना है 15 है यह दोनों क्या होने चाहिए equal होने चाहिए तो इनको equal कर लेंगे equal कैसे कर लेंगे आप इन दोनों को या तो 6 से और 15 से multiply कर लो या इन दोनों का क्या लेलो LCM दे लो इन दोनों का LCM लोगे तो कितना आता है 30 30 पे जाके दोनों equal हो जाएंगे इसको 30 करने के लिए 2 से multiply कर देंगे तो दोस्तों इस ratio को भूल जाएंगे 2 से multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 6 यह हो जाएगा 10 और यह हो जाएगा आपका 14 ठीक है दोस्तों यहाँ 6 को 30 करने के लिए 5 से multiply करेंगे 5 से करेंगे तो दोस्तों यह 5 हो जाएगा यह 10 हो जाएगा और यह आपका कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा ठीक है दोस्तों यह इनके वेट हो जाएगे यानिक इक diamond को 6, 10 और 14 में तोड़ा उसी diamond को 5, 10, 15 में तोड़ा तो यहां से फाइदा यहां हुआ 90,000 जादा एक चीज देखिए 10 तो यहां पे भी है 10 तो यहां पे भी है इसका square करेंगे 100 इसका square करेंगे 100 इससे कोई फरक तो नी पड़ेगा कोई फरक नी पड़ेगा price की उपर बात कर रहो हूँ क्योंकि price का square है इसका square करेंगे 36, इसका square करेंगे 25 तो देखिए 100 से तो 100 cancel हो जाएगा 14 का square करेंगे 196 यहां पे 15 का square करेंगे कितना 225 तो दोस्तों देखिए फटा-फट यहां पे मेरी बात सुनिए देखिए 100 तो यहां पे 100 यहां पे कोई फेक्ट नहीं आएगा यहां पे 36 है यहां पे 25 है कितना less है 11 less है तो minus का 11 और यहां पे देखिए 196 to 25 यहां पे कितना ज्यादा है यह यह कितना ज्यादा है 29 ज्यादा है तो दोस्तों यहां से overall जो value आएगी diamond की वो कितना change हुआ 18 और यही change तो 90,000 के एकवल है मतलब यह जो total बनेगा यह जो total बनेगा इन दोनों का difference कितना आएगा 18 चाहो तो आप complete कर लो कि देखो यहां पे आपका diamond कितने का बिकेगा देखिए फटाफट कितने का बिकेगा 196 plus 100 296 296 plus 6 202 plus 30 232 यहां पे diamond कितने का बिकेगा देखिए फटाफट यह 250 plus 100 350 देखिए यहां पे 350 का सेल हो रहा है यहां पे 232 का यह कितना हो जाएगा आपका 225 plus 100 325 plus 25 350 ठीक है 196 plus 100 296 यह 332 होगा दोस्तों यहां पे देखिए कितना ज्यादा बिक रहा है यह 18 तो इस 18 का ही तो value आपको 90,000 दे रखा दोस्तों और 1 का value क्या आजाएगा यहां से 1 का value आजाएगा 5,000 कितना आजाएगा दोस्तों 5000 आजाएगा 1 का value आपको बताना था actual actual diamond का rate क्या है दोस्तों actual diamond का weight कितना था पहले तो यह देखिए price तो बाद में निकालेंगे weight कितना रा देखिए फटा फट 15 प्लस 5 20 प्लस 10 30 तो actual diamond का weight था 30 दोस्तों अगर weight 30 था तो उसका price कितना बनेगा उसका price बनेगा 900 क्योंकि square में है और 1 की value आई है 5000 प्लस multiply कर देंगे 900 5000 multiply 900 आपका अंसर आजाएगा 45 और इसके पिछे 0 कितने आएंगे आप क्या जाएगे 5 zeros यानि कि 45 लैक आपका अंसर आजाएगा 45 लाक रुपे का ही रास दोस्तों वो actual में यह आपका actual price आजाएगा तो इस question को अराम से note कर लिजे सबसे पहले हम क्या करेंगे वही diamond था तो उनका weight equal करेंगे weight equal करके उनका price निकाल लेंगे price का difference 18 आया जो दिर खा 90,000 वन का value 5000 तो total weight था 30 total price कितना होता 900 तो दोस्तों total value कितने आती 45 लैक फटाफट नोट करिए अगले question पर move करते हैं फटाफट चलिए दोस्तों अगले question पर move करते हैं वीडियो को pose करके अराम से note कर लिया अगरो ठीक है देखिए question number 33 question number 33 की बात कर रहे हैं दोस्तों क्या दिया गया है question number 33 है in a school ratio of teacher boys and girls is one ratio nine ratio five teacher boys और girl का ratio जो है दोस्तों one ratio nine ratio five आपको given है या आपको given है when 13 new teacher join the school and 18 girls left the school अगर 13 teacher join कर ले और 18 लड़किया छोड़कर चली जाए then ratio of teacher to students become one ratio six यानि के teacher का students के साथ ratio जाता one ratio six देखिए दोस्तों धान से मान लीजे teacher आपके थे यहाँ पर X boys थे 9 X और girls थी 5 X ध्यान से देखिए फटा फट यह आपके teacher है यह आपके boys है यह आपकी girls है अब देखिए इसने क्या बोला teacher अगर जोइन कर लें दोस्तों कितने कितने teacher join कर ले 13 teacher join कर ले teacher join कर ले 13 और कितनी लड़किया छोड़कर चली जाएं देखिए दोस्तों अगर मैं बात करूं total student की total friend कितने है यहाँ पर 14 X है दोस्तो 14 X है total student लेकिन इन total student में से आपके कितनी लड़किया चली जाती है यहाँ पे दोस्तों चली जाती है लड़किया 18 18 लड़किया चली जाती है ठीक है? 18 है ना? देखे फटाफट कितना है 18 ठीक है 18 लड़किया चली जाती है तो teacher से student का जो ratio है दोस्तों वो जाता है 1 ratio 6 दोबारा सुन लीजे ध्यान से टीचर बोई और गल्ज का जो रिष्ट हो था वो वन नाइन फाइव था मैंने एजूम कर लिया टीचर थे एक्स बोई थे नाइन एक्स गल्ज थी फाइव एक्स टीचर्स में जोईन कर लेते हैं 13 और टोटल स्टुडेंट आपके देखे कित तोटल स्टुडेंट अब टीचर से टोटल स्टुडेंट का रिष्ट दे रखा वन बाई सिक्स क्रोस मल्टिप्लाई करिए फटाफट 14 एक्स माइनस 18 किसके एक्वल चला जाएगा 6 एक्स प्लस 78 के यह सैट आके माइनस होगा दोस्तों कितना बचेगा 8 एक्स यह सैट जा आने के बाद तो यह बचेंगी अगर पहले पूछी जाती तो 5x की वेल्यू निकालते बचिऊ यह लड़के बताने तो माइनस 18 भी करना पड़ेगा एक्स का वैल्यू कितना है ट्वैल करेंगे दोस्तों 60 और 60 में से 18 माइनस कर देंगे आपका जो अंस्वर है वो कितना आ पहले बात नहीं है चलिए अगले क्वेश्ण पर चलते हैं को से को चनमबर 34 की बात कर लेते हैं को स्थनन नमबर 34 i gotas mk 34 a back contain 50 पैसे 25 पैसे 10 पैसे को 50 पैसे 25 पैसे के और 10 पैसे के जो को एन हैं दोस्तों उनका रेशो आपको दिया है कितना 4 ratio 5 ratio 8 4 ratio 5 ratio 8 दोस्तों ये question हर एक exam के लिए important है चाहे आप banking का exam दें चाहे आप SSC का exam दें चाहे आप HSSC का exam दें कोई भी exam आप phase करेंगे तो ये question हर एक exam में पूछा गया है हर एक exam में question पूछा गया है चलिए इसने ratio दे रिखा था coin का आपको देर खा था कि वहाँ पे total जो पैसे है amount जो है 162 rupees है amount दोस्तों आपके पास यहाँ पे 162 rupees ये total amount आपके पास है अब ज़रा मुझे फटा फटा आप ये बताएंगे देखे मैं आपको ले चलता हूँ मान लीजिए आपके पास ये 4x coin है ये 5x coin है ये 8x coin है दोस्तों ये coin है ये क्या है coin बट आपको क्या बताना है rupees बताने है जरा मुझे बताओ अगर मैं आपको बोलों कि 50 पैसे के आपके पास 4 coin है दोस्तों 50 50 पैसे के आपके पास 4 coin है तो रुपे कितने बनेंगे बताओ फटाफट, रुपे कितने बनेंगे, रुपे बनेंगे 2 रुपे, कितने रुपे बनेंगे दोस्तों, 2 रुपे, क्यों, क्योंकि 50 पैसे के 2 कोईन मिलकर 1 रुपे बनाते हैं, 50 पैसे के 2 कोईन मिलकर 1 रुपे बनाते हैं, इसलिए यहां कोईन्स को हमने 2 से के रुपए बनाते हैं तो इसको रुपए बनाएंगे डिवाइड बाइ 4 होगा और 10 पैसे के 10 कोईन मिलके रुपए बनाते हैं तो इसको कोईन बनाएंगे डिवाइड बाइ 10 हो जाएगा और ये total value आपको किसके एक्वल दे रिखें दोस्तो 1 62 2 के एकवल दे रहिए, फटा-फट LCM दे लिजिए, LCM इसका आजाएगा 20, तो दोस्तो 20 आजाएगा 10, 10 multiply 4, 40X, plus 5, 5 multiply 5, 25X, plus 10 multiply, यह जाएगा 16X, equal to 162, दोस्तो 20 multiply में चला जाएगा इनको add कर लिजिए, यह जाएगा 65, 65, 71, 81, 81X is equal to 162, multiply 20, 81 से divide करेंगे 2, तो X का value दोस्तो आपके पास आजाएगा 40, X का value अगर 40 आया है, आपको बताना है, find the number of 25 पैसे coin, 25 पैसे के जो coin थे, उनका number कितना था, यानि कि 5X की value दोस्तों बतानी है, X की value आई है 40, तो 5 multiply 40, आपका जो answer है दोस्तों, वो कितना आजाएगा, 200 आजाएगा, फटा-फट नोट करिए, फटा-फट से, ठीक है दोस्तों चलिए, अगले question पर move करते हैं, इसी तरह के 2-3 question हो करते हैं, तो देखिए, question number कितने पर पहुंचे हैं, 34 हो चुका, 35, question number 35 देखिए, फटा-फट, question number 35 आपके सामने है, क्या दिया, ये back contain 1 rupees, 50 पैसे, 25 पैसे coin, एक रुपे के, 50 पैसे के, और 25 पैसे के आपके पास coin है दोस्तों, जिनका ratio आपको दिया गया है, कितना, 3 ratio, 5 ratio, 9, 3 ratio, 5 ratio, 9, और total रुपे आपको कितने देगे, रुपे देगे, 465 रुपीज, ये आपके पास total value है दोस्तों, तो मैंने आपको क्या बताया था, ये 3X हो जाएगा, ये 5X हो जाएगा, अब, एक रुपे के coin को रुपे में convert करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको ये रुपे ही है, 50 पैसे के coin को रुपे में convert करने के लिए किस से divide करोगे, 2 से, और 25 पैसे को convert करने के लिए किस से divide करोगे, 4 से, और ये total किस कैक्वल है, 465, अग्याप कर सकते है, यह multiply 5 में 10x, यहाँ पर आ जाएगा 9x equal to 465 तो दोस्तों यह multiply में चला जाएगा 4 यह कितना बन जाएगा आपका 22 plus 9, 31x is equal to 465 multiply 4 31 से divide करेंगे दोस्तों तो यह चला जाएगा 31 जा 31 और 31 5 जा, तो दोस्तों x की value आ जाएगी यहाँ से 60, कितना आगा x का value 60 आगे आपको बताना क्या था दिन नंबर 50 पैसे कोई, 50 पैसे के कोई 50 पैसे कोई कितने दोस्तों आपके 5x तो 5 का multiply करेंगे 60 में आपका अनस्वर जो है 300 आ जाएगा ठीक है दोस्तों, question number 35 था आपका यह note करिए, फटा फट ठीक है कर सकते हो आप आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलिए एक question रुकरते हैं, question number 36 चलो देखो question number 36 क्या है यह back contain 50 पैसे, 1 रुपे, 2 रुपे is coin in the ratio 532 if the total amount is 160 रुपेज, find the number of 2 रुपेज coin, दोस्तों यह question आपको खुद से tackle करना है ठीक है, same question है बस यहाँ पर क्या धहन रखना कि जो 2 रुपे के coin है 2 रुपे के coin है, उनको रुपेज में convert करने हैं, आप divide नहीं करेंगे multiply 2 करेंगे, जैसे आपको हम बोलों कि 2 रुपेज के आपके पास 10 coins है तो total रुपे कितने होंगे टोटल रुपे कितने होंगे दोस्तों total रुपे होंगे, आप 20 रुपेज क्यों, क्योंकि एक coin में 2 रुपे हैं, तो 10 coin में 20 रुपे हो जाएंगे तो मतलब कि 2 रुपेज के coin को रुपेज में convert करने के लिए आप 2 से multiply करेंगे, ना कि divide ठीक है दोस्तों, यह question आपको खुद से tackle करना है, चलिए question number 37 की बात करते हैं question number 37 question number 37 आपके सामने है काफी important question है दोस्तों, बहुत ज़्यादा important question SSC और banking, दोन्यों exams में दोस्तों यह question बहुत बार repeat हुआ है, बार बार repeat हुआ है बार बार repeat हुआ है, बिलकुल आसान सा तरिक आपको में बताऊंगा इसका, देखिए a line chases a deer एक जो सेर है, एक हिरन का पिछा कर रहा है, ठीक है the line takes 3 laps for every 4 laps of the deer यहनि के line जो है 3 उचाल लेता है 3 jump लेता पैसा बोल सकते हैं और deer जो है 4 jump लेता है in 5 lap is equal to the distance covered by deer in 8 laps यहनि के 5 laps में जितना सेर कवर करता है, उतना ही distance जो हीरन है, वो 8 laps में कवर करती है, तो आपको बताना है ratio of speed तो देशतो, speed की बात जब करी है तो speed का ratio आप तभी बताऊगे जब आप पहले किसका नाम आया पहले line का नाम है, सबसे पहले line को ही लिखेंगे और फिर आपके deer का, तो बाद में लिखेंगे deer ठीक है, पहले बड़ा क्या लिखा कि line के जो 3 laps है वो किसके equal है दोस्तो, वो उसके 4 laps के equal है और distance की बात अगर हम करें distance की बात, दोस्तो, distance को हमेशा निच्चे रखना है, बस ये बात आपको धहन रखनी है कि distance को निच्चे रखना है ratio के अब line का distance कितना cover किया 5, ratio deer ने कितने लिए, 8 तो दोस्तो, अब आपको सिर्फ क्या करना है cross multiply कर देनी है iskis के साथ multiply करोगे 24 आ जाएगा, और iskis के साथ multiply करोगे, 20 आ जाएगा cancel करोगे, कितने से cancel होता है, 4 से 6 ratio 5 दोस्तो, यही आपके speed का ratio है कुछ नहीं करना है आपको कि पहले वाड़ा जो value है वो पर रखेंगे, और distance का value रखेंगे मेसा निच्चे, और cross multiply कर देंगे आपका answer आ जाएगा, इस का answer है 6 ratio 5, ज्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे question में आपको direct answer बता लग जाएगा, ठीक है दोस्तो चलिए, एक question और करा देता हूँ इस तरह का, question number 38 की बात करते है देखे, question number 38 में क्या दिया गया है एक dog, चीज़ीज रबिट एक कुता, एक खरगोस को पगड़ता है देखे, दो चीज़ीज यह आपके पास एक dog है और एक rabbit है तो दोस्तों इसने क्या बोला the dog takes 5 laps for every 9 laps of rabbit यह 5 लेता है, यह 9 लेता है मैंने क्या बोला, आपको distance को आपको निचे रखना मेसा, distance को निचे रखना distance बताओ dog कितने लेता है, 2 और rabbit कितने लेता है, 7 रख दीजिए, और आपको सिर्फ multiply करना है, इसका multiply यहाँ पे 35, और इसका multiply यहाँ पे 18 दोस्तों यही आप transfer है 35 ratio 18, that's it इसके इलावा आपको कुछ नहीं करना है ठीक है दोस्तों, तो ऐसे आप अराम से इनको tackle कर सकते हैं, दोस्तों यह अपना देखो, आज हम part number 5 हमने किया है, इस session को यहीं पे रोकते हैं, part number 5 आपका हो गया है, part number 6 हम करेंगे दोस्तों, ratio based जो question थे आपके, ratio के based जो previous exam में पूछे गए थे वो हमने सारे के सारे question cover कर लिए है next class में हम proportion करेंगे दोस्तों यानि के समानुपात हिंदी में जिसको बोलते हैं समानुपात वो discuss करेंगे part number 6 में ठीक है दोस्तों, तो अगले पार्ट में हम करेंगे proportion दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है समझ में आए है सारे question तो वीडियो को like जरूर कर दें अगर अभी तक भी आपने चनल को subscribe नहीं किया है तो चनल को subscribe जरूर कर लें क्योंकि हम daily एक math class लेके आते हैं ठीक है दोस्तों और ज्यादा ज्यादा वीडियो को share करें ताकि और लोगों के पास भी वीडियो पहुंच पाए ओके बाई दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में टेक केर